Hello friends, welcome to Nancy's Tadka. तो आज हम बनाएंगे चावल की खीर। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम छोटी कटोरी के मेजरमेंट से आधी कटोरी बारीक वाले चावल ले लेंगे और इसे दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लेंगे। तो धोने के बाद इसमें पानी डालकर इसे बीस मिनट के लिए भिगोकर रख देंगे। अब एक से सवा लीटर फुल क्रीम मिल्क ले लेंगे और इसे उबलने के लिए रखेंगे। बीच बीच में इसे एक दो बार कड़छी से चला लेंगे ताकि दूध बर्तन के साथ नीचे से लग ना जाए। जैसे दूध में उबाल आ जाए तब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे पंद्रह से बीस मिनट तक उबलने देंगे। पंद्रह से बीस मिनट दूध पकने के बाद दूध थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा और थोड़ा रिड्यूस भी हो जाएगा। दूध को पकाते वक्त इसमें थोड़े केसर के धागे डाल देंगे और दो पीसी हुई इलायची डाल देंगे। इन दोनों से खीर का स्वाद और बढ़ जाएगा। दूध को पकाते वक्त दूध के ऊपर जो भी मलाई आएगी उसे भी हम दूध के अंदर मिक्स करते जाएंगे। इससे हमारी खीर और मलाईदार बनेगी। तो पंद्रह से बीस मिनट दूध को पकाने के बाद जो चावल हमने भिगो कर रखे थे उसका पानी निकाल देंगे और चावल को दूध में डालकर मिक्स करेंगे। अब चावल डालने के बाद स्लो गैस पर खीर को हम पकने देंगे ताकि चावल अच्छे से पक जाएं और खीर हमारी अच्छे से गाढ़ी हो जाए। तो चावल पकने शुरू हो चुके हैं। इसी तरह स्लो गैस पर खीर को धीरे-धीरे पकने देंगे। तो खीर पहले से गाढ़ी हो चुकी है और चावल भी अच्छे से पक चुके हैं। अब जिस कटोरी के मेजरमेंट से हमने हाफ कटोरी चावल लिए थे उसी कटोरी के मेजरमेंट से थ्री फोर्थ कटोरी हम चीनी डाल देंगे। अब इसे मिक्स कर लेंगे। चीनी डालते ही चीनी अपना पानी छोड़ेगी और खीर आपको पतली लगेगी, इसलिए हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर हम अपनी मनपसंद के ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे।
तो अब खीर हमारी बिल्कुल रेडी है। चावल और दूध आपस में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और चावल अच्छे से पक चुके हैं। जैसे जैसे खीर ठंडी होगी वैसे ये थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी, इसलिए हम इसी स्टेज पर गैस ऑफ कर देंगे और सर्व करेंगे। तो आप भी इस DIWALI पर चावल की खीर बनाएं और लक्ष्मी माता को भोग लगाएं। तो अगर आपको मेरी ये आज की RECIPE अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। Thank you.